नमस्कार। एक महामारी के दौरान अकेलेपन के साथ मुकाबला। जब हम अलग थलग पड़ जाते हैं तो हमारे भीतर के दुश्मन पर काबू कैसे पाएं? 2019 के उत्तरार्ध में हमें नहीं पता था कि एक वैश्विक महामारी अकेलेपन के विषय को एक बिल्कुल नया अर्थ देगी, व्यक्तियों और एक समाज के संदर्भ में। हम में से कई लोग एक तरह से अलगाव का सामना कर रहे हैं जो हमने पहले कभी नहीं किया। अब तक निन्यानवे प्रतिशत से भी अधिक भारतीयों को covid-19 के प्रसार को रोकने में मदद करने के लिए घर पर रहने के आदेश हैं। ऐसे हालात में जबकि social distancing एक अत्यंत आवश्यक जीवन रक्षक उपाय है, एकांत की यह नई स्थिति लोगों के मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकती है। वास्तव में राष्ट्रीय आत्महत्या रोकथाम हॉटलाइन ने हाल ही में फ़ोन कॉल में 300 प्रतिशत की वृद्धि देखी है। अकेलापन अपने आप में मानसिक स्वास्थ्य संबंधी परिणामों की एक श्रेणी से जुड़ा हुआ है, जैसे आत्महत्या का विचार, अवसादग्रस्तता के लक्षण, असहायता और खतरे की भावनाओं में बढ़ोतरी, मादक द्रव्यों का सेवन, बिगड़ा हुआ कार्यकारी नियंत्रण और आत्मनियमन और व्यायाम करने एवं स्वस्थ खाने के लिए कम इच्छा शक्ति। यह कमज़ोर शारीरिक स्वास्थ्य, रुग्णता और मृत्यु दर में वृद्धि और नींद की गुणवत्ता में कमी सहित शारीरिक परिणामों से भी जुड़ा हुआ है। जबकि इस समय में अकेलेपन में नाटकीय रूप से वृद्धि हुई है, पर ना तो अकेलापन और ना ही इसके प्रभाव हमारे लिए नए हैं। महामारी से पहले भी अकेलेपन को व्यापक रूप से इस देश में एक महामारी माना जाता था, जहां 18 साल से अधिक उम्र के इकसठ प्रतिशत भारतीयों ने अकेलापन महसूस किया और इससे संघर्ष करते रहे हैं। इस समूह में 90 के दशक में पैदा होने वालों का उन्यासी प्रतिशत सेवेंटी नाइन परसेंट, दो हज़ार में पैदा हुए लोगों का इकहत्तर प्रतिशत सेवेंटी वन परसेंट और पचास प्रतिशत बच्चे जो इक्कीसवीं सदी में पैदा हुए हैं, उन्होंने कहा कि उन्हें अकेलापन महसूस हुआ। तो अब सवाल यह है कि जब हम अपने नए अजीब और अलग-थलग हालात के साथ अकेलेपन के बारे में जो पहले से ही जानते हैं उसका अगर संयोजन करें तो हम बिना डगमगाए कैसे प्रतिक्रिया दे सकते हैं? हम अपने अकेलेपन का सामना कैसे कर सकते हैं और इसके बोझ को कम कैसे करें? स्वीकार करने वाली पहली बात यह है कि अकेलापन अकेले होने के समान नहीं है। हाँ, हम में से बहुत से लोग अभी अकेले हो सकते हैं और निश्चित रूप से हम अकेलेपन का एक स्वाभाविक स्तर महसूस करेंगे। लेकिन हमारे मन हमारे अलगाव की भावना के साथ क्या करते हैं, यह अलगाव से भी अधिक शक्तिशाली हो सकता है। मोटे तौर पे यह इसलिए है क्योंकि जितना कम समय हम दूसरों के साथ बिताते हैं, उतना ही अधिक समय हम अपने सिर के अंदर एक महत्वपूर्ण आलोचनात्मक आंतरिक आवाज़ के साथ बिताते हैं, क्रिटिकल इनर वॉइस।
जब हम अकेले होते हैं तो इस आवाज़ में हमेशा जोर पकड़ने की प्रवृत्ति होती है, क्योंकि अकेलेपन में आमतौर पर बहुत कुछ होता है जिसका संबंध इससे है कि हम अपनी परिस्थितियों के बारे में कैसे सोचते हैं, ना कि परिस्थितियाँ अपने में कैसी हैं इसके बारे में। तो इस आंतरिक आलोचक से निपटने का काम करके हम अपनी पीड़ा को कम कर सकते हैं। और इस काम को शुरू करने के लिए अब बेहतर समय क्या है जब हम में से कई लोग केवल अपना समय खुद के बीच बिताने के लिए मजबूर हैं। महत्वपूर्ण आलोचनात्मक आंतरिक आवाज़ एक आंतरिक दुश्मन की तरह है जो हमें क्रूर टिप्पणी और आत्मसीमित सलाह की एक धारा दिखाती है। यह आवाज़ हमें चेतावनियों, आलोचनाओं और निर्देशों को भेजकर अकेलेपन की भावनाओं को हवा दे सकती हैं जो हमें कमज़ोर करती हैं और हमें असुरक्षित और अनचाहा या अवांछित महसूस कराती हैं। हमारे भीतर के आलोचक द्वारा विकृत और शर्मनाक भावनाएं बहुत बढ़ जाती हैं, जिससे ये हमें दूसरों तक पहुंचने और दूसरों से जुड़ने या अकेलेपन की हमारी भावनाओं का सामना करने वाली किसी भी कार्रवाई के लिए बहुत अधिक बाधा बनती हैं। इस अनिश्चित समय में हम सभी अपनी आंतरिक आवाज़ों के प्रति अधिक संवेदनशील हैं। हम उन विचारों का अनुभव कर सकते हैं जो हमें नीचा दिखाते हैं, जैसे आप अकेले हैं, आप बहुत दयनीय हैं, आप इसे संभाल नहीं सकते, आप एक सत्यानाशी हैं, आप कितने स्वार्थी, आलसी, बेकार, बेढब्बे आदि हैं। ये आवाज़ें अन्य लोगों के संबंध में हमें लक्षित कर सकती हैं, जैसे कोई भी तुम्हें याद नहीं करता, आप एक बोझ हैं, वे आपसे कोई संपर्क नहीं करना चाहते, आपको इससे खुद ही निपटना चाहिए। आवाज़ उन लोगों को भी लक्षित कर सकती है जिनके साथ हम अभी भी दैनिक संपर्क में हैं, जैसे आप अपने परिवार के साथ नहीं जा सकते, आपके बच्चे भी आपको पसंद नहीं करते, आप एक भयानक अभिभावक हैं, आपके सहकर्मी सोचते हैं कि आप आलसी हैं। इन आंतरिक हमलों पर काबू पाने के लिए पहला कदम यह है कि आप उन्हें पहचानें जब उनका अनुभव कर रहे हों और वे कौन से कृत्यों में प्रेरणादायक हो सकते हैं। उदाहरण के लिए, कई लोग रात में बिस्तर पर जाने से पहले चिंतित महसूस करते हैं जब उनके मन को भटकने की अनुमति मिल जाती है। वे दिन में की गई भागदौड़ पर सोच सकते हैं, खुद को थका हुआ देख सकते हैं या आने वाले कल पर जोर दे सकते हैं। विशिष्ट कार्यों में से कुछ भी, जैसे हमारे बच्चों को कोचिंग दिलाने की कोशिश करना, किसी से कुछ बातचीत, मेलजोल करना, जैसे कि व्यवहारिक व्यवस्था के बारे में हमारे साथी से बात करना, हमारे आंतरिक आलोचक को ट्रिगर माने उत्तेजित कर सकता है। चीज़ों की एक विस्तृत श्रृंखला हमारी आंतरिक आवाज़ को चालू कर सकती है और यह जानना मूल्यवान है कि आपका क्या ट्रिगर है। परेशानी यह है कि हम में से अधिकांश लोग हमारे भीतर के आलोचक को पकड़ने में विफल रहते हैं जब यह हावी होता है और इसके बजाय हम आंख बंद करके इसके दृष्टिकोण को सच्चाई के रूप में मानते हैं।
जब हम अकेले होने के बारे में खुद को कोसते हैं तो हम अक्सर कुछ गहरे में हुए खुद पर हमले में विश्वास करते हैं जो हमें बताते हैं कि हम अप्राप्य हैं या अकेले रहने के लायक हैं। जब हम कठिन समय का सामना करते हैं तो खुद को यह बताने की बजाय कि यह अब कठिन है, लेकिन मैं इसका सामना कर सकता हूँ और चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, तब हो सकता है कि हमारी आवाज़ें हमको केवल इसका विपरीत बता रही हों। अगर हम अपने भीतर के आलोचक द्वारा हमारी सोच को काबू करने को पहचानना शुरू कर दें तो हम कम से कम सवाल तो उठा ही सकते हैं, भले ही इसके क्रूर परिप्रेक्ष्य को पूरी तरह से खारिज ना भी कर पाएं। एक अच्छा तरीका है कि आप जैसे दूसरे व्यक्ति को आप कथन के रूप में संबोधित करते हैं, ऐसे अपनी आवाज़ें लिखें। यह उन्हें हमारे वास्तविक प्रथम व्यक्ति के दृष्टिकोण से अलग करने में मदद करता है। या तो हम अपनी आवाज़ों को दिन भर में नोटिस कर सकते हैं और फिर किसी समय यह अभ्यास कर सकते हैं, या फिर हम दिन के किसी समय इसे करने बैठ जाएं और इस अभ्यास के दोनों अंगों को एक ही समय पर कर सकते हैं, या हम अलग-अलग समय दोनों तरह से इसे कर सकते हैं। अगली चीज़ जो हम कर सकते हैं वह है कि हम स्वयं के लिए बोलकर इन आवाज़ों का सामना करें और वास्तव में अपना पक्ष लें। हमें पहले व्यक्ति के संदर्भ में अपनी प्रतिक्रियाएं लिखनी चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर हमारी आवाज़ का हमला ऐसा होता कि कोई आपकी परवाह नहीं करता, आप अकेले रहने के लायक हैं, तो हम लिखकर जवाब दे सकते हैं, मेरे पास ऐसे लोग हैं जो मेरी परवाह करते हैं, मैं एक अच्छा व्यक्ति हूँ और मैं लोगों के समय के योग्य हूँ। अंत में हमें अपने भीतर के आलोचक द्वारा पक्ष पोषित किए जा रहे व्यवहारों पर विशेष ध्यान देने की कोशिश करनी चाहिए। उदाहरण के लिए, यह हमें इस बात के लिए प्रोत्साहित कर सकता है कि हम किसी मित्र को फ़ोन ना करें या ना ही किसी से इस बारे में खुलें कि हम कैसा महसूस कर रहे हैं। यह हमें ऐसे समाचार पढ़ने या ऐसी गतिविधियों में संलग्न रहने के लिए कह सकता है जो हमें अधिक तनावग्रस्त और भयभीत करती हैं। यह हमें अपने करीबी लोगों के प्रति रक्षात्मक या चिड़चिड़ा महसूस करवा सकता है और इसलिए हम उन तरीकों से कृत्य करते हैं जो हम उनके प्रति पसंद नहीं करते हैं। यह और भी सुखद लग सकता है क्योंकि यह हमें उन व्यवहारों में संलग्न करने के लिए प्रेरित करता है जो बाद में हमें इन विचारों के साथ परेशान करता है, जैसे आज आपको व्यायाम करने की आवश्यकता नहीं है, आज सुबह बिस्तर से उठने की ज़हमत नहीं उठानी चाहिए, एक और पेय लेने से कुछ नुकसान नहीं होगा। हमारे भीतर के आलोचक द्वारा लादे गए कार्यों को हमारे दुख और अकेलेपन को बढ़ावा देने के लिए डिज़ाइन किया गया है। इन पैटर्न से दूर होना और ऐसे विशिष्ट कार्य करना जो हमारे अकेलेपन को दूर करने में हमारी मदद करते हैं, उनके बारे में मैं आगे आपसे किसी और वीडियो में बात करूंगा। धन्यवाद।